प्रभात, कई बार मुझे ऐसा लगता है कि तुम अब मुझे पहले की तरह से प्यार नहीं करते। हमारे प्यार में अब वह गर्माहट भी नजर नहीं आती जो छह साल पहले दिखती थी। रितिका ने पति प्रभात से शिकायत भरे लहजे में कहा, रितिका, ऐसा कुछ नहीं है। तुम अच्छी तरह जानती हो कि प्राइवेट जॉब में काम का ज्यादा प्रेशर रहता है, इसलिए मैं तुम्हारी तरफ ज्यादा ध्यान नहीं दे पा रहा हूं। कोई बात नहीं, कल तुम्हारा वीकली ऑफ है, मैं भी छुट्टी ले लेता हूं। कल का पूरा दिन तुम्हारे नाम ही रहेगा। प्रभात ने कहा तो रितिका के चेहरे पर मुस्कान तैर गई। प्रभात जे मार मूवी लिंक कंपनी में मैनेजर था, जबकि रितिका एक फेमस ब्यूटी पार्लर में नौकरी करती थी। रितिका की मंगलवार को छुट्टी रहती थी, इसलिए प्रभात ने उससे मंगलवार को छुट्टी करने की बात कही थी, ताकि दोनों छुट्टी एंजॉय कर सकें। काफी देर तक इसी मुद्दे पर बातचीत के बाद दोनों सो गए। ये बात 23 दिसंबर 2013 की है। प्रभात और रितिका लखनऊ की सबसे पौश कॉलोनी गोमती नगर के विवेक खंड में रहते थे। नीलकंठ चौराहा गोमती नगर का सबसे मशहूर चौराहा है। इनका मकान इसी चौराहे के पास था। तीन मंजिल के इस मकान में प्रभात और रितिका पहली मंजिल पर रहते थे। सुरक्षा के नजर से यहां के ज्यादातर लोगों ने मकानों में सीसीटीवी कैमरे लगा रखे हैं। अगले दिन यानी 24 दिसंबर को चूंकि पति पत्नी दोनों ही छुट्टी पर थे, इसलिए वे सुबह देर से सोकर उठे। उस दिन रितिका बहुत खुश थी। वह दिन उसे बहुत प्यारा लग रहा था, क्योंकि प्रभात ने उसी के लिए छुट्टी की थी। फ्रेश होने के बाद रितिका ने बड़े प्यार से पति के लिए चाय बनाई। चाय का एक ही कप देखकर प्रभात बोला, एक ही कप, तुम नहीं पियोगी क्या? वाह, चाय मैंने बनाई और मैं ही नहीं पीऊंगी, भला ऐसा कैसे हो सकता है? रितिका ने कहा, पर चाय का तो एक ही कप है। तो क्या हुआ, आज हम दोनों एक ही कप से चाय पी लेंगे। एक घूंट तुम पीना, फिर एक घूंट मैं। रितिका ने एक कप का राज खोलते हुए कहा। रितिका और प्रभात का वह पूरा दिन ऐसे ही हंसी खुशी में बीत गया। दोपहर बाद रितिका ने प्रभात के करीब आकर कहा, प्रभात, मेरी छुट्टी इतनी अच्छी बीती कि मैं सोच भी नहीं सकती। आज का दिन ऐसा लगा जैसे हमारे हनीमून के दिन थे। प्रभात ने रितिका को प्यार से बाहों में समेटते हुए कहा, तुम ऐसे ही सुंदर और सेक्सी दिखती रहो तो सारी जिंदगी हनीमून सी गुजर जाएगी। प्रभात, मुझे केवल एक बात की चिंता होती है कि तुम कहीं मुझसे दूर न चले जाओ। हमारा कोई बच्चा नहीं है। मुझे डर लगता है कि कहीं तुम्हारे घर वाले तुम्हारी दूसरी शादी न कर दें। रितिका, ऐसा कुछ नहीं होगा। ऐसी बातें सोचकर आज के दिन की खुशियां खराब मत करो। अच्छा, अभी मैं पत्रकारपुरम चौराहे तक जा रहा हूं। आज रात को खाने में कुछ स्पेशल बनाने के लिए ले आता हूं।
कहकर प्रभात पत्रकारपुरम चौराहे की ओर चला गया। वहां से वह शाम करीब सात बजे वापस आया। सामान रखकर वह रितिका से बोला, जानू कल 25 दिसंबर है, हम लोग क्रिसमस रात को घर में ही एंजॉय करेंगे। अब अगर तुम्हारी इजाजत हो तो मैं बियर पी आऊं। रितिका जानती थी कि प्रभात को बियर बहुत पसंद है। आज वह मना करके पूरे दिन का मजा खराब नहीं करना चाहती थी। उसने प्रभात के गालों को थपथपाते हुए कहा, It's you wish my love. Prabhat motorcycle लेकर घर से निकल गया। रात करीब पौने दस बजे जब वह वापस आया तो उसे घर का बाहरी दरवाजा खुला मिला। प्रभात को थोड़ा अजीब लगा, क्योंकि रितिका इस तरह कभी भी घर का दरवाजा खुला नहीं रखती थी। वह सीधा बेडरूम की ओर गया। वहां की स्थिति देखकर उसकी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। बेडरूम में रितिका की खून से लथपथ लाश पड़ी थी। पत्नी को इस हाल में देखकर प्रभात चीख पड़ा। उसकी चीख सुनकर पड़ोस में रहने वाले मनीष और उसका भाई आशीष वहां आ गए। कमरे में रितिका की लाश देखकर उन्हें मामला समझते देर नहीं लगी। मनीष ने गोमती नगर थाने का नंबर मिलाया, लेकिन वह नंबर व्यस्त था। गोमती नगर थाना वहां से करीब 400 मीटर दूर था, इसलिए दोनों भाई गोमती नगर थाने की ओर भागे। थाने पहुंचकर मनीष ने थाना प्रभारी उमेश बहादुर सिंह को रितिका की हत्या की बात बताई। थाना प्रभारी उनके साथ तुरंत घटनास्थल की ओर चल दिए। थाना प्रभारी ने घटनास्थल पर पहुंचकर लाश का मुआयना किया तो पता चला कि हथियारों ने रितिका का गला किसी धारदार हथियार से काटा था। इसके अलावा उसके पेट पर भी कई वार किए गए थे, जिससे उसकी आंतें तक बाहर निकल आई थीं। कमरे की दीवारों पर भी खून के छींटे थे। ड्राइंग रूम के बाहर दो कुर्सियों पर भी खून के निशान थे। वहीं पास पड़े दीवान पर टूटे हुए बाल पड़े थे। बाल चूंकि लंबे थे, इसलिए अनुमान लगाया कि वे रितिका के ही रहे होंगे। गद्दे पर जगह जगह खून लगा था। बेडरूम से ड्राइंग रूम तक जाने वाली गैलरी में भी खून से सने जूते के निशान मिले। तकिया भी जमीन पर पड़ा था। कमरे में चारों ओर खून ही खून फैला था। खून के निशान घर के बाहर तक गए थे, जिससे पता चल रहा था कि चोट शायद हत्यारे को भी लगी थी। थाना प्रभारी ने यह खबर अपने आला अधिकारियों को दे दी। कुछ ही देर में DIG Navneet Sikera, SSP J Ravindra Gaud, SP Hasan और सीओ विद्यासागर मिश्रा भी घटनास्थल पर पहुंच गए। सभी अधिकारियों ने मौका मुआयना किया। डीआईजी ने प्रभात से बात की और एसपी को शीघ्र ही मामले का खुलासा करने के निर्देश दिए। पुलिस ने डॉग स्क्वाड और फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट की टीम को भी बुला लिया था। टीम ने वहां से कुछ सबूत अपने कब्जे में लिए।
पुलिस ने पड़ोसियों से बात की तो पता चला कि उन्होंने न तो रितिका के चीखने की आवाज सुनी थी और न ही कुत्ते के भौंकने की। प्रभात ने चूंकि एक कुत्ता पाल रखा था, इसलिए कुत्ते के न भौंकने वाली बात पुलिस को चौंकाने वाली लगी। इससे पुलिस को लगा कि हत्यारे पहले से घर में आते जाते रहे होंगे। बहरहाल, पुलिस ने घटनास्थल पर जरूरी कार्रवाई निपटाने के बाद लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। चूंकि मामला पॉश कॉलोनी में रहने वाली एक ब्यूटिशियन का था, इसलिए उसकी लाश का पोस्टमार्टम पाँच डॉक्टरों के पैनल ने किया। पुलिस ने भी अज्ञात लोगों के खिलाफ हत्या की रिपोर्ट दर्ज कर ली। पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चला कि रितिका के पेट पर धारदार हथियार से वार किया गया था। वार इतना गहरा था कि उसका असर रीढ़ की हड्डी तक पहुंचा था। उसके शरीर में आठ घाव सहित चोट के बत्तीस निशान पाए गए। डॉक्टरों ने रिपोर्ट में बताया कि रितिका की हत्या 25 दिसंबर की रात करीब आठ बजे की गई थी। खबर सुनकर वाराणसी से रितिका के परिवार वाले कुछ अन्य लोगों के साथ लखनऊ आ गए थे। रितिका के पिता के के। श्रीवास्तव के साथ सभी की आंखों में हथियारों के प्रति गुस्सा साफ नजर आ रहा था। पुलिस ने रितिका के मायके वालों से मालूमात की तो वे लोग इस मामले में रितिका के पति प्रभात को ही जिम्मेदार ठहराने लगे। कुत्ते का न भौंकना आदि से पुलिस को भी यही लग रहा था कि हत्या में उसके किसी जानने वाले का ही हाथ है, जबकि प्रभात पूछताछ में खुद को बेकसूर बता रहा था। पुलिस की अपनी छानबीन के हिसाब से भी रितिका की हत्या में प्रभात का हाथ नजर नहीं आ रहा था। जिस मकान में हत्या हुई थी, उसके आसपास के मकानों में सीसीटीवी कैमरे लगे थे। पुलिस को लगा कि उन कैमरों में हत्यारे फोटो आ गई होगी, लेकिन जब उन कैमरों की जांच की गई तो पता चला कि वे सब पहले से ही बंद पड़े थे। आखिर चार दिन की कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस ने इस सनसनीखेज हत्याकांड से पर्दा उठा ही दिया। हत्याकांड में शामिल लोगों के नाम जानकर पुलिस भी हैरान रह गई और लोग भी। वाराणसी की रहने वाली रितिका अपने सपनों को पूरा करने 22 साल की उम्र में लखनऊ आ गई थी। इसके लिए उसे अपने परिवार के पुरजोर विरोध का सामना भी करना पड़ा था। लखनऊ आने के बाद जब उसे पैसों की समस्या हुई तो उसने लखनऊ में प्राइवेट नौकरी की। इसके बाद उसने वीएलसीसी से डाइटिशियन और ब्यूटिशियन का कोर्स किया। यहीं पर उसकी मुलाकात प्रभात श्रीवास्तव से हुई। प्रभात लखनऊ में प्राइवेट नौकरी करता था। जल्दी ही उन दोनों की दोस्ती इस मुकाम तक पहुंच गई कि अकेलापन झेल रही रितिका प्रभात के साथ जिंदगी गुजर बसर करने का सपना देखने लगी। प्रभात फैजाबाद शहर का रहने वाला था। फैजाबाद के बेगमगंज मकबरा में उसके छोटे भाई अरुण की काफी बड़ी गिफ्ट शॉप थी। प्रभात के पिता बलदेव अनाज के बड़े व्यापारी थे। संबंध गहराने के बाद रितिका और प्रभात ने तय कर लिया कि वे दोनों शादी करके साथ साथ रहेंगे।
इस बारे में दोनों ने अपने घर वालों से बात की तो दोनों के घर वालों ने उन्हें इसकी इजाजत नहीं दी। इसके बावजूद दोनों ने शादी कर ली और इंदिरा नगर में किराए का मकान लेकर रहने लगे। रितिका ने पढ़ाई पूरी करने के बाद वहीं वीएलसीसी में ही नौकरी कर ली। मिलजुल कर अच्छा कमाने लगे तो कुछ दिनों के बाद दोनों गोमती नगर में पंद्रह हजार रुपए किराए के मकान में रहने लगे। प्रभात ने रितिका से शादी जरूर कर ली थी, लेकिन उसने यह बात अपने परिवार वालों को नहीं बताई थी। प्रभात अपने भाई अरुण से कोई बात नहीं छिपाता था। उसने रितिका से शादी वाली बात भी उसे बता दी थी। अरुण कभी कभी अपनी दुकान का सामान खरीदने लखनऊ आता तो वह प्रभात से मिलने उसके घर चला जाता था। अरुण उसे मां के बारे में बताता तो प्रभात मां और परिवार के दूसरे लोगों को याद करने लगता था, जबकि यह बात रितिका को अच्छी नहीं लगती थी। प्रभात से शादी के बाद रितिका अपना कैरियर बनाने में लग गई थी। उसने अपना फेसबुक अकाउंट भी खोल रखा था, जिसके जरिए वह बहुत सारे लोगों के संपर्क में रहती थी। घर पर वह अपना ज्यादातर समय फेसबुक और इंटरनेट पर बिताती थी। उसने कई नामों से फेसबुक अकाउंट खोल रखे थे। उसका पहला फेसबुक अकाउंट रिट्स रितिका के नाम से और दूसरा अनामिका श्रीवास्तव के नाम से था। उसका इस तरह अक्सर दोस्तों से बात करना प्रभात को अच्छा नहीं लगता था। इसी वजह से उसने वीएलसीसी से रितिका की नौकरी भी छुड़वा दी थी। उसके नौकरी छोड़ने के बाद घर के खर्च प्रभावित होने लगे तो प्रभात ने उसे दोबारा नौकरी करने की इजाजत दे दी। तब रितिका ने विकास नगर में मामा चौराहे के पास आर्यटन रेस्तरां के ऊपर खुले निक्की बाबा के ब्यूटी पार्लर में काम करना शुरू कर दिया था। कुछ दिनों बाद रितिका ने महसूस किया कि प्रभात अब उससे पहले की तरह प्यार नहीं करता। उसने इस बात की शिकायत प्रभात से की तो उसने इस तरफ ध्यान नहीं दिया। परेशान होकर रितिका समय समय पर अपनी मां गायत्री से बात करने लगी। गायत्री बेटी की परेशानी को समझती थी, पर चाहकर भी उसकी मदद नहीं कर पा रही थी। इधर रितिका महसूस कर रही थी कि अरुण जब भी उसके यहां आता था तो उसकी नजरें रितिका के प्रति अच्छी नहीं होती थीं। वह उसे ललचाई नजरों से देखता था। अरुण नशा भी करता था। कई बार वह प्रभात की गैर मौजूदगी में उसके घर आता था तो वहीं पर दोस्तों के साथ शराब पीता था। रितिका को यह बात पसंद नहीं थी, लेकिन पति का छोटा भाई होने की वजह से वह उसे रोक नहीं पाती थी। घटना से करीब छह महीने पहले की बात है। 26 जून को गर्मी के दिन थे। उस दिन भी कुछ ऐसा ही हुआ था। अरुण अपने एक दोस्त के साथ प्रभात के यहां पहुंच गया और वे दोनों शराब पीने लगे। आखिर उस दिन रितिका ने उसे टोक ही दिया, अरुण, तुम्हारा इस तरह यहां आकर शराब पीना मुझे पसंद नहीं है। जब तुम्हारे भैया यहां हों तुम तभी आया करो।
भाभी, तुम हमसे इतना नाराज क्यों रहती हो? आखिर मैं तुम्हारा देवर हूं और तुम शायद यह जानती होगी कि देवर का भाभी पर आधा हक होता है। कहकर नशे में बहकते अरुण ने रितिका का हाथ पकड़ लिया। अचानक आई इस स्थिति से रितिका घबरा गई। वह झट से अपना हाथ छुड़ाकर बोली, आज प्रभात को आने दो, मैं उनसे तुम्हारी शिकायत करती हूं। अचानक आई इस स्थिति से रितिका घबरा गई। वह झट से अपना हाथ छुड़ाकर बोली, आज प्रभात को आने दो, मैं उनसे तुम्हारी शिकायत करती हूं। रितिका हाथ छुड़ाकर दूसरे कमरे में चली गई थी। अरुण और उसका दोस्त भी चले गए। इसके बाद कुछ दिनों तक अरुण ने रितिका के घर आना कम कर दिया था। 20 दिसंबर 2013 को अरुण अपने भाई से मिलने के लिए लखनऊ आया। उस समय घर पर रितिका और प्रभात दोनों मौजूद थे। अरुण सीधा अपने भाई के पास जाकर बोला, भैया, मां ने आपके लिए आपकी पसंद की सब्जी बनाई थी, साथ में खाने के लिए बेसन का चिल्ला भी दिया है। अरुण ने खाने का डिब्बा उसके हाथ पर रख दिया। इससे पहले कि प्रभात वह डिब्बा खोलता, रितिका ने डिब्बा छीनकर पूरा खाना कूड़े के डिब्बे में फेंक दिया। फिर वह गुस्से से बोली, जब हम कह चुके हैं कि प्रभात का आप सबसे कोई संबंध नहीं है तो आपको समझ नहीं आता। बार बार यहां क्यों आते हैं? प्रभात केवल मेरा है और मेरा ही रहेगा। अरुण और उसके साथ आया ड्राइवर यह सब देखते रह गए। प्रभात ने रितिका से कुछ नहीं कहा, वह भी चुपचाप देखता रहा। भाभी की इस बात पर अरुण को गुस्सा आ गया। उसने कुछ कहने की कोशिश की तो रितिका ने उसके बाल पकड़कर उसके गाल पर थप्पड़ जड़ दिया। इस पर अरुण गुस्से में वहां से चला गया। उसे अपने थप्पड़ से ज्यादा इस बात का दुख था कि बीमार होने के बावजूद मां ने भैया की पसंद का खाना बनाकर भेजा था, जिसे रितिका ने फेंक दिया था। अपमान सहन करके अरुण उस समय तो वहां से चला गया, लेकिन मां की बेइज्जती उसके दिल को टीस दे गई। प्रभात को भी रितिका की बात अच्छी नहीं लगी थी, लेकिन बाद में रितिका ने अपने प्रभाव से पति को मना लिया था। अरुण अपना यह अपमान सहन नहीं कर पा रहा था। उसने रितिका को सबक सिखाने की योजना बना ली। 24 दिसंबर को सुबह ही अरुण ने अपने साथ देवकाली फैजाबाद के रहने वाले शुभम यादव और ड्राइवर सूरजलाल से अपने अपमान का बदला लेने के लिए मदद मांगी। सूरज और शुभम दोनों ही अपराधी किस्म के थे। फैजाबाद में दोनों के खिलाफ अलग अलग थानों में कई मामले दर्ज थे। योजना बनाकर ये तीनों 24 दिसंबर 2013 की सुबह ही दो चाकू और एक चापड़ का इंतजाम करके अपनी इंडिगो कार से लखनऊ आ गए। इन लोगों ने अपने साथ एक एक जोड़ी कपड़े भी रख लिए थे, ताकि खून सने कपड़े उतारकर उन्हें पहन सकें।
पुलिस के सर्विलांस से बचने के लिए सभी ने अपने मोबाइल फोन बंद करके फैजाबाद में ही रख दिए थे। पहले ये लोग दिन में ही घटना को अंजाम देना चाहते थे, लेकिन रितिका के साथ प्रभात के होने की वजह से उन्हें मौका नहीं मिल पाया था। प्रभात की मोटरसाइकिल घर के बाहर देखकर उन्हें पता चल गया था कि वह घर पर है। ये लोग दूर खड़े होकर मौका तलाशते रहे। शाम को सात बजे के बाद जब प्रभात मोटरसाइकिल लेकर बियर पीने निकला तो इन लोगों ने उसे जाते हुए देख लिया। फिर वे तुरंत दरवाजे पर पहुँच गए। अरुण ने दरवाजे पर लगी कालबेल बजाई। रितिका ने दरवाजा खोला तो वह अरुण को देखते ही बोली, तुम फिर आ गए। वह दरवाजा खोलना नहीं चाहती थी। जब अरुण ने यह देखा तो उसने कहा, भाभी, मुझे बाथरूम जाकर फ्रेश होना है। फ्रेश होकर मैं वापस चला जाऊँगा। यह सुनकर रितिका पीछे हट गई। वह प्रभात को फोन करके जल्दी घर आने के लिए कहने वाली थी। इसी बीच अरुण के साथ आए शुभम और सूरज भी अंदर आ गए। उसी दौरान अरुण ने रितिका से उसका फोन छीन लिया। फिर दोनों साथियों ने रितिका को चाकू दिखाते हुए चुप रहने की धमकी दी। रितिका बुरी तरह डर गई। कुत्ता न भौंके, इसलिए अरुण ने उसे जाली में बंद कर दिया था। इसके बाद तीनों ने रितिका को दबोच लिया। रितिका पर चाकू से पहला वार ड्राइवर सूरज ने किया। फिर उसने उसका गला रेत कर उसके पेट पर चाकू के कई वार किए। कुछ ही देर में उसकी मौत हो गई। इससे पहले रितिका ने उनके चंगुल से खुद को बचाने के लिए नाकाम कोशिश की थी। इसी दौरान सूरज की अंगुली में चाकू लग गया था, जिससे वह घायल हो गया था। सूरज के हाथ का खून ही बाहर दरवाजे पर पड़ा मिला था। रितिका की हत्या के बाद सूरज, अरुण और शुभम ने बाथरूम में जाकर सबसे पहले अपने खून से सने हाथ पैर धोकर कपड़े बदले। खून से सने कपड़े उन्होंने अलग बैग में रख लिए और फिर कार से फैजाबाद वापस चले गए। खून से सने कपड़े उन्होंने सरयू नदी में फेंक दिए थे। प्रभात ने रितिका की हत्या की खबर जब अपने पिता को दी थी तो तब अरुण घर पर ही था। पुलिस ने रितिका और प्रभात से जुड़े 25 मोबाइल नंबरों को सर्विलांस पर लगा दिया था। प्रभात के साथ बातचीत में पुलिस को रितिका और अरुण के बीच हुई तकरार का भी पता चल गया था। पुलिस ने अरुण से जब पूछताछ की तो वह इधर उधर की बातें करने लगा और फिर बाद में अपनी ही बातों में फंसने के बाद उसे पुलिस के सामने सच्चाई उगलनी पड़ी। पुलिस ने अरुण से पूछताछ के बाद शुभम यादव और ड्राइवर सूरज से भी पूछताछ की। उन्होंने भी रितिका की हत्या की बात कबूल कर ली। पुलिस ने तीनों अभियुक्तों को रितिका की हत्या के आरोप में गिरफ्तार करके न्यायालय में पेश किया, जहाँ से उन्हें जेल भेज दिया गया।
एसएसपी जे रविंद्र गौड़ ने इस हत्याकांड का खुलासा करने वाली पुलिस टीम में शामिल थाना प्रभारी Umesh Bahadur Singh, SSI Satyendra Prakash Singh, SI Awadh Kishore Shukla, constable Ramanand, Mushtaq, Anand Kumar Singh की तारीफ की। पति प्रभात को खोने के डर से रितिका ने उसे उसके घर से दूर रखने की जो कोशिश की थी, वो उसी पर भारी पड़ी। पति पत्नी के बीच रिश्तों की मजबूती आपसी प्यार और विश्वास से होती है। छह साल के प्रेम विवाह के बाद भी रितिका और प्रभात के बीच यह भरोसा नहीं बन पाया था। इसी की वजह से देवर अरुण की हिम्मत बढ़ गई और रितिका को अपनी जान गंवानी पड़ी। कमरे में गहरा सन्नाटा पसरा था। कमरे में सिर्फ तीन लोग बैठे थे, एसपी, देहात, ईरज राजा के सामने लोनी सर्किल के सीओ रजनीश कुमार उपाध्याय और लोनी बॉर्डर थाने के थाना प्रभारी सचिन कुमार थे। पिछले 24 घंटे में उस पेचीदा मामले ने तीन अफसरों के दिमाग को हिलाकर रख दिया था। कत्ल की उस वारदात में कई ऐसे पेंच थे जिसने सवालों का अंबार खड़ा कर दिया था। उन्हीं उलझी हुई कड़ियों को जोड़ने के लिए तीनों अधिकारी माथापच्ची कर रहे थे, लेकिन अभी तक कोई ऐसा क्लू हाथ नहीं आ रहा था जिससे कत्ल की इस वारदात का अंतिम सिरा हाथ आ सके। 20 नवंबर को लोनी के ए 105 इंदिरापुरी में रहने वाले मनीष त्यागी ने लोनी बॉर्डर थाने में आकर सूचना दी कि उसके घर के सामने खाली प्लॉट में एक लाश पड़ी है। इस सूचना पर लोनी बॉर्डर थाना प्रभारी सचिन कुमार जब अपनी टीम के साथ वहां पहुंचे तो देखा कि वह किसी पुरुष की लाश थी। लाश बुरी तरह से जली हुई थी। खासकर लाश का चेहरा इतनी बुरी तरह तरह जला हुआ था कि उसे देखकर मरने वाले की पहचान कर पाना भी मुमकिन नहीं था। पुलिस ने सबसे पहले आसपास रहने वाले लोगों को बुलाकर लाश की पहचान कराने की कोशिश की। लोगों से यह भी पूछा गया कि किसी घर से कोई लापता तो नहीं है। लोगों ने लाश के कपड़ों व कदकाठी से उसकी पहचान करने की कोशिश की, मगर पुलिस को इस काम में कोई सफलता नहीं मिली। लाश की सूचना मिलने पर लोनी क्षेत्र के सीओ रजनीश कुमार उपाध्याय और एसपी देहात डा ईरज राजा भी घटनास्थल पर पहुंच चुके थे। सभी ने एक खास बात नोट की थी कि हत्यारे ने लाश के चेहरे व ऊपरी भाग को ही जलाने का प्रयास किया था। धड़ से नीचे का हिस्सा व उस पर पहने हुए कपड़े सही सलामत थे। लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेजने से पहले पुलिस ने जब उसके पहने हुए कपड़ों की तलाशी ली तो आश्चर्यजनक रूप से उसमें से डेढ़ सौ रुपए तथा एक आधार कार्ड बरामद हुआ।
आधार कार्ड मिलने के बाद पुलिस वालों की आंखें चमक उठीं। मृतक की जेब से जो आधार कार्ड मिला था, उसके मुताबिक मृतक 40 वर्षीय सुदेश कुमार पुत्र रामपाल था, जिसके निवास का पता मकान नंबर 331, गली नंबर चार, फेस चार, शिव विहार, करावल नगर, पूर्वी दिल्ली था। एसपी देहात के आदेश पर एसएसआई प्रदीप शर्मा के नेतृत्व में पुलिस की एक टीम को उत्तर पूर्वी दिल्ली के करावल नगर में उक्त पते पर भेजा। पुलिस को वहां सुदेश की पत्नी अनुपमा मिली। पुलिस ने जब अनुपमा से उसके पति के बारे में पूछताछ की तो उसने बताया कि उसके पति एक दिन पहले किसी काम से बाहर गए हैं और अब तक लौटकर नहीं आए। आशंकित अनुपमा ने जब पुलिस से इस पूछताछ का कारण जानना चाहा तो पुलिस को बताना पड़ा कि उन्हें लोनी बॉर्डर के इंदिरापुरी इलाके में एक जली हुई लाश मिली है, जिसकी जेब में वह आधार कार्ड मिला है, जिसकी वजह से वो उनके घर पहुंची है। हाँ हाँ, लाश उन्हीं की होगी, क्योंकि वह आधार कार्ड हमेशा अपनी जेब में रखते थे। कहते हुए अनुपमा ठीक उसी तरह दहाड़े मारकर रोने लगी, आमतौर पर जैसे एक औरत अपने पति की मौत के बाद विलाप करती है। देखिए, आप रोना बंद कीजिए, क्योंकि मरने वाले की जेब से जो आधार कार्ड मिला है वह आपके पति का है, इसलिए पहले आप लाश की पहचान कर दीजिए। हो सकता है जो शव मिला है वह आपके पति का न हो। कहते हुए दिलासा देकर एसएसआई प्रदीप शर्मा अनुपमा व उसके बेटे को अपने साथ ले गए। तब तक थाना प्रभारी सचिन कुमार, एसपी देहात डा ईरज राजा व सीओ उपाध्याय के कहने पर शव का पंचनामा तैयार कर उसे पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया था। एसएसआई प्रदीप शर्मा अनुपमा व उसके बेटे को लेकर वहीं पहुंच गए। उन्होंने जब अनुपमा को जली हुई अवस्था में मिला शव दिखाया तो अनुपमा का विलाप और भी बढ़ गया, क्योंकि उसने शव देखते ही हृदय विदारक ढंग से रोना शुरू कर दिया था। अब जबकि लाश की पहचान सुदेश कुमार के रूप में हो चुकी थी और उसकी पत्नी ने ही पहचान की थी, इसलिए पुलिस ने शव पोस्टमार्टम के लिए डॉक्टरों के सुपुर्द कर दिया। उसी दिन शव का पोस्टमार्टम हो गया और पुलिस ने सुदेश का शव उसकी पत्नी अनुपमा के सुपुर्द कर दिया। अनुपमा ने उसी शाम अपने परिजनों व जान पहचान वालों की मौजूदगी में शव का अंतिम संस्कार भी कर दिया। सवाल था कि सुदेश की हत्या क्यों और किसने की है और शव को इतनी दूर ले जाकर ठिकाने लगाने व उसकी पहचान मिटाने का काम किसने किया है। इस गुत्थी को सुलझाने के लिए गहन जांच पड़ताल की जरूरत थी, इसलिए डॉक्टर ईरज राजा ने सीओ रजनीश कुमार उपाध्याय के नेतृत्व में एक टीम गठित कर दी।
टीम में थाना प्रभारी Sachin Kumar, SSI Pradeep Sharma, SI Amarpal Singh, Brajkishore Gautam, Krishna Kumar, head constable Udit Kumar, Rajiv Kumar, Arvind Kumar, महिला कांस्टेबल कविता, एसओजी के हेड कांस्टेबल अरुण कुमार, नितिन कुमार, पंकज शर्मा व अनिल सिंह आदि को शामिल किया गया। पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू कर दी थी। इसके लिए सबसे पहले पुलिस टीम ने सुदेश कुमार की जन्म कुंडली खंगालनी शुरू की, क्योंकि आमतौर पर जब कातिल गुमनाम हो तो कत्ल का सुराग मरने वाले की जन्म कुंडली में ही छिपा होता है। पुलिस की टीम ने सुदेश कुमार की पत्नी, उसके बेटे व आस पड़ोस के लोगों से जाकर पूछताछ शुरू की तो चौंकाने वाली जानकारी सामने आई। दरअसल जिस सुदेश के कातिल को पुलिस तलाश कर रही थी, उसके बारे में जानकारी मिली कि वो तो खुद एक कातिल है और इस समय पैरोल पर है। दरअसल अपने घर में ही परचून की दुकान चलाने वाले सुदेश के परिवार में पत्नी अनुपमा के अलावा दो बच्चे थे। सत्रह साल का बड़ा बेटा सुनील और तेरह साल की एक बेटी वंशिका। लेकिन बेटी इलाके के खराब माहौल के कारण गंदी सोहबत का शिकार हो गई और कम उम्र में ही उसके इलाके के किशोर लड़कों से प्रेम संबद्ध बन गए। सुदेश व उसकी पत्नी ने बेटी को कई बार डांट फटकार कर उसे समझाना चाहा, लेकिन उस पर कोई असर नहीं हुआ। एक दिन ऐसा हुआ कि सुदेश की बेटी इलाके के एक युवक के साथ घर से भाग गई। इसके कारण इलाके में उनकी बहुत बदनामी हुई। काफी भागदौड़ के बाद बेटी घर तो वापस आ गई, लेकिन अपमान का घूंट सुदेश से पिया नहीं गया। उसने इस घटना के बाद मार्च 2018 में वंशिका की हत्या कर उसके शव को मंडोला में आवास विकास कॉलोनी के पास खाली जमीन में फेंक दिया। इसके बाद उसने करावल नगर थाने में बेटी की गुमशुदगी की भादंवि की धारा तीन के तहत मुकदमा दर्ज करा दिया। बाद में वंशिका का शव बरामद होने के बाद पुलिस ने जांच पड़ताल के बाद सुदेश को अपनी बेटी की हत्या के आरोप में जेल भेज दिया था। तभी से सुदेश मंडोली जेल में बंद था। लेकिन 2021 को कोरोना की दूसरी लहर में जब सरकार ने विचाराधीन कैदियों को पैरोल पर छोड़ने का फैसला किया तो 21 मई को सुदेश को भी अंतरिम जमानत पर रिहा कर दिया गया था। उसी वक्त से सुदेश अपने बच्चों के बीच था। 21 नवंबर को सुदेश की पैरोल अवधि खत्म हो गई थी। वह जेल में पेश होने के लिए गया, मगर वहां किसी कानूनी अड़चन के कारण उसे जेल में नहीं लिया गया और उसे 22 दिसंबर 2021 दूसरी डेट पर जेल में पेश होने के लिए कहा गया। लेकिन इसी बीच किसी ने बेदर्दी से सुदेश की हत्या कर दी। ऐसा कौन था जिससे सुदेश की ऐसी दुश्मनी थी कि वह उसकी इतनी बेदर्दी के साथ हत्या कर देगा? ये सब जानने के लिए पुलिस ने सुदेश की पत्नी व उसके जान पहचान वालों से खूब कुरेद कर पूछताछ की, मगर सुदेश की हत्या का कारण व उसके कातिल का कोई सुराग नहीं मिल सका।
पुलिस को न तो किसी से सुदेश की दुश्मनी का सुराग मिल रहा था, न ही किसी से लेन देन के विवाद की खबर मिल रही थी। लेकिन एक ऐसी बात जरूर थी जिसके कारण जांच की कवायद से जुड़े एसपी देहात डा ईरज राजा, सीओ रजनीश उपाध्याय और थाना प्रभारी सचिन कुमार उस पर घंटों से माथा पच्ची कर रहे थे। दरअसल गहराई से पड़ताल करने के बाद कुछ ऐसे सवाल उभरे थे जिनका पुलिस को जवाब ढूंढना था। पुलिस को लाश की जेब से सुदेश कुमार का आधार कार्ड तो मिल गया था, लेकिन जो एक बात हैरान कर रही थी वह यह कि लाश बेशक बुरी तरह जली हुई थी, लेकिन जेब में पड़ा आधार कार्ड बिल्कुल सही सलामत था, जिसे देखने से लगता था कि शायद यह कार्ड किसी ने आग बुझने के बाद लाश की जेब में डाल दिया हो। बस यही बात थी जो पुलिस को लगातार खटक रही थी, क्योंकि अगर किसी ने सुदेश की हत्या करने के बाद उसके चेहरे को इसलिए जलाया था कि उसकी पहचान न हो सके, तो भला वह कातिल उसकी जेब में आधार कार्ड क्यों छोड़ेगा। दोनों ही बातें एकदम विरोधाभासी लग रही थीं और शक पैदा कर रही थीं। शक का एक दूसरा कारण और भी था, क्योंकि सुदेश की मौत के बाद जब उसके शव का पोस्टमार्टम हो गया तथा उसका अंतिम संस्कार हो गया, तो तीन दिन बाद से ही उसकी पत्नी लोनी बॉर्डर थाने में आकर पुलिस से सुदेश की मौत का डेथ सर्टिफिकेट देने की मांग करने लगी। जिस महिला के पति की मौत होती है वह तो महीनों तक अपने गम सदमे से उबर नहीं पाती, लेकिन दूसरी तरफ अनुपमा हर रोज थाने आकर पुलिस से अपने पति की मौत का सर्टिफिकेट देने की मांग कर रही थी। पुलिस के लिए उसका व्यवहार बड़ा अटपटा था। पुलिस ने जब उससे कारण पूछा तो वह कहने लगी कि उसे मंडोली जेल में सर्टिफिकेट देना है और उन्हें सुदेश के सरेंडर करने की डेट से पहले यह बताना है कि उसकी मौत हो चुकी है। अनुपमा का यह रवैया भी हैरान कर रहा था। इसीलिए एसपी देहात ने इस केस की तफ्तीश को आगे बढ़ाने के लिए टेक्निकल सर्विलांस टीम के साथ साथ मुखबिरों की मदद लेने का फैसला किया, क्योंकि उन्हें लगने लगा था कि सुदेश की हत्या के पीछे कोई गहरी साजिश हो सकती है। सीओ उपाध्याय के निर्देश पर पुलिस की एक टीम ने गोपनीय ढंग से सुदेश के घर के आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज को खंगालने का काम शुरू किया, ताकि पता लगाया जा सके कि वारदात से पहले सुदेश कब और किसके साथ घर से गया था और उसने कौन से कपड़े पहने थे। संयोग से सुदेश के घर से कुछ ही दूर लगे एक सीसीटीवी कैमरे में ऐसी फुटेज मिल गई जिसने पूरे केस की तस्वीर ही बदल दी। सीसीटीवी कैमरे में 19 नवंबर 2021 की रात को एक संदिग्ध शख्स नजर आया। यह शख्स एक साइकिल पर एक बड़ी सी बोरी लेकर जा रहा था। पुलिस ने सीसीटीवी में दिख रहे इस शख्स की पहचान पता करने की कोशिश की और मुखबिरों को भी यह तस्वीर दिखाई। तब आसपास के लोगों ने पुलिस को बताया कि वह शख्स कोई और नहीं बल्कि खुद सुदेश कुमार था। इसका मतलब था कि सुदेश कुमार मरा नहीं बल्कि अब भी जिंदा है। तो फिर उसकी साइकिल पर जो बोरी लदी थी उसमें वह क्या लेकर जा रहा था?
सीसीटीवी में सबसे हैरान करने वाली बात यह दिखी कि आखिरी बार देर रात को करीब 11 बजे अपने घर से निकले सुदेश के शरीर पर वह कपड़े भी नहीं थे जो इंदिरापुरी में जली हालत में मिली लाश के शरीर पर थे, जिसे अनुपमा ने अपने पति की बताया था। राज बहुत गहरा था, इसीलिए इसकी तह में जाने के लिए पुलिस की टीम ने आसपास में रहने वाले कुछ लोगों को अपने विश्वास में लेकर सुदेश के घर पर नजर रखने के लिए लगा दिया। पुलिस को एक से दो दिन में ही जानकारी मिली कि सुदेश वाकई मरा नहीं जिंदा है और अक्सर देर रात में अपने घर चोरी छिपे आता है ताकि किसी को भनक न लग सके। इतनी जानकारी मिलने के बाद पुलिस समझ गई कि यह एक बड़ी साजिश है, इसीलिए पुलिस ने अब सुदेश की पत्नी के मोबाइल को सर्विलांस पर लगा दिया। पुलिस को फोन की सर्विलांस लगाने का फायदा मिला और एक ऐसा संदेश मिला जिससे पता चला कि सुदेश न सिर्फ जिंदा है बल्कि चोरी छिपे अपने परिवार से भी मिलता है। इसी क्रम में वह 10 दिसंबर 2021 की रात को अपने घर आया था और आसपास जाल बिछाकर खड़ी पुलिस टीम ने सुदेश को दबोच लिया। पुलिस ने उसकी पत्नी अनुपमा को भी हिरासत में ले लिया। दोनों को थाने लाकर उच्चाधिकारियों के सामने जब पूछताछ शुरू हुई तो एक ऐसे हत्याकांड की ऐसी कहानी सामने आई जिसमें मृतक मानकर पुलिस उसके कातिल को पकड़ने के लिए दिन रात एक कर रही थी। लेकिन पता चला वह न सिर्फ जिंदा है बल्कि उसने खुद को मरा साबित करने के लिए किसी और की हत्या कर उसे अपनी पहचान दे दी थी और इस काम में उसकी पत्नी ने उसकी पूरी मदद की थी। सुदेश व उसकी पत्नी से पूछताछ में पता चला कि 22 दिसंबर को इसे वापस जेल जाना था। जब वह जेल में था तो उसे साथी कैदियों ने बताया था कि जिस तरीके के सबूत उसके खिलाफ हैं उसके मुताबिक उसे सजा मिलनी तय थी और कम से कम उसे उम्र कैद की सजा मिलेगी। जब 21 नवंबर को उसे जेल में नहीं लिया गया तो उसने सोचा कि शायद ऊपर वाला भी नहीं चाहता कि वह जेल जाए। इसके बाद से ही उसने इस बात पर दिमाग लगाना शुरू कर दिया कि कैसे जेल जाने से बचा जाए। कई दिन तक खूब दिमाग लगाया, लेकिन कोई तरकीब नहीं सूझी। अचानक एक दिन टीवी पर एक फिल्म देखकर आइडिया मिल गया, जिसमें जेल से भागे एक कैदी ने किसी आदमी की हत्या कर उसे अपने कपड़े पहनाकर उसके चेहरे को जला दिया और पुलिस ने मान लिया कि कैदी मारा गया है। यह आइडिया आते ही सुदेश ने दिमाग लगाना शुरू कर दिया कि वह खुद को इसी तरह जेल जाने से बचा सकता है। सुदेश ने जब अपनी पत्नी को दिल की बात बताई तो थोड़ी नानुकुर के बाद अनुपमा को भी यह बात पसंद आ गई। वैसे भी कौन पत्नी नहीं चाहेगी कि उसका पति जेल जाने से बच जाए।
काफी विचार विमर्श के बाद सुदेश व अनुपमा ने इस काम के लिए एक मजदूर का इंतजाम करने के लिए अपनी छत को ठीक कराने का बहाना बनाया। इसके लिए सुदेश 18 नवंबर 2021 को लेबर चौक गया और अपनी कदकाठी के एक मजदूर, जिसका नाम दोमन रविदास था और वह बिहार के गया जिले के अतरी का रहने वाला था, को ले आया। 18 नवंबर को सुदेश ने पहले दिन अपनी छत की स्लैब डलवाई। मजदूर रविदास के कपड़े काफी पुराने व फटी हालत में थे, लिहाजा सुदेश ने उसे अपना ट्रैक सूट पहनने के लिए दे दिया, जिसकी जर्सी कॉफी कलर की थी और लोअर नीले रंग का था। अगले दिन भी काम होना था, इसलिए सुदेश ने रविदास को अगले दिन फिर आने के लिए कहा। 19 नवंबर को दोमन रविदास उसी के कपड़े पहनकर फिर काम पर आया। शाम होते होते जब काम खत्म हो गया तो शाम को दारू पार्टी के बहाने रोक लिया। दोनों ने शराब पीनी शुरू कर दी। इस दौरान सुदेश खुद कम शराब पीता रहा, जबकि उसने रविदास को बड़े बड़े पैग पिलाने शुरू कर दिए। रात करीब नौ बजे रविदास को खूब नशा हो गया। इस दौरान सुदेश और उस अनुपमा ने पहले ही तय कर लिया था कि उन्हें क्या करना है। इस दौरान उन्होंने चारपाई के पाए से रविदास के सिर पर ताबड़तोड़ वार कर हत्या कर दी। ये बात बेटे सुनील को पता नहीं चले, इसलिए उसने सुनील को अपनी परचून की दुकान पर बैठने के लिए भेज दिया था। सुदेश ने पहले ही तय कर लिया था कि वे रविदास की हत्या कर उसे सुदेश के रूप में अपनी पहचान देगा। इसीलिए एक दिन पहले उसने अपना ट्रैक सूट रविदास को पहनने के लिए दिया था। खुद को वह दुनिया की निगाहों में मुर्दा करार दे सके, इसके लिए भी उसने पूरी प्लानिंग कर ली थी। सुदेश व अनुपमा को जब इत्मीनान हो गया कि रविदास की मौत हो चुकी है, तो कमरे को पानी से साफ कर उसके शव को पहले एक पन्नी में लपेटा, उसके बाद उसे बोरी में भर दिया। रात को करीब ग्यारह बजे जब इलाके में सन्नाटा पसर गया और उसका बेटा भी सो गया, तो सुदेश बोरे में भरे रविदास के शव को साइकिल पर रखकर लोनी बॉर्डर थाना क्षेत्र की इंदिरापुरी कॉलोनी में खाली प्लॉट में ले गया। वहां शव को बोरी से निकालकर उसके चेहरे और शरीर के ऊपरी हिस्से पर अखबार के कागज और टाट की बोरी रखकर जला दिया, ताकि शव की पहचान न हो सके। शव की पहचान सुदेश के रूप में कराने के लिए उसने अपना आधार कार्ड रविदास की जेब में रख दिया था। पहले से तय योजना के मुताबिक सुदेश अपने घर गया और पत्नी को आकर बताया कि जब पुलिस उससे रविदास के शव की शिनाख्त कराए तो वह उसकी पहचान कर ले। सुदेश की पूरी प्लानिंग थी कि वह रविदास को सुदेश साबित कर दे, इसलिए पत्नी के साथ बनी योजना के तहत वह इसके बाद चोरी छिपे देर रात में ही घर आता और इसके अलावा इधर उधर छिपकर अपना वक्त बिताता था। 10 दिसंबर को सुदेश ने अपनी पत्नी को फोन करके कहा कि वह रात को घर आएगा, घर की लाइट जलाकर रखना, यदि सब कुछ ठीक हो तो गेट पर सफेद कपड़ा डाल देना। यह बात पुलिस ने सर्विलांस के दौरान सुन ली और पुलिस पहले से आरोपी की तलाश में उसके घर पहुंच गई और लाइट जलाकर गेट पर सफेद कपड़ा डाल दिया।
सुदेश के पहुंचते ही पुलिस ने आरोपी ओव उसकी पत्नी को दबोच लिया। पूछताछ में सुदेश ने बताया कि जेल और सजा से बचने के लिए उसने खौफनाक घटना को अंजाम दिया था। जेल जाने से बचने के लिए उसने अपनी पत्नी के साथ मिलकर यह साजिश रची थी, लेकिन उसने पहली भूल यह कर दी कि काफी प्रयास के बाद भी अपने ही कदकाठी के मजदूर को नहीं तलाश सका था। सुदेश और अनुपमा की साजिश यह थी कि इस साजिश के पूरा होने पर वे दिल्ली छोड़कर चले जाएंगे, लेकिन आखिरकार उसके बिना जले आधार कार्ड, सीसीटीवी कैमरे की तस्वीरों और दूसरे सबूतों ने उसकी खौफनाक साजिश का खुलासा कर दिया। इस दौरान पुलिस ने करावल नगर थाने और मंडोली जेल से रिकॉर्ड निकलवाकर पता कर लिया था कि सुदेश की हाइट पांच फुट छह इंच है, जबकि इंदिरापुरी इलाके में जो शव मिला था उसकी हाइट पांच फुट तीन इंच थी, यानी तीन इंच कम। इसी के बाद पुलिस ने सुदेश के घर की निगरानी शुरू की। उसकी पत्नी के फोन को सर्विलांस पर लगाया और वह पुलिस की गिरफ्त में आ गया। पुलिस ने सुदेश के साथ उसकी पत्नी को भी डोमन रविदास की हत्या के आरोप में गिरफ्तार कर हत्या में प्रयुक्त चारपाई का पाया व शव को ठिकाने लगाने वाली साइकिल बरामद कर ली। सुदेश व अनुपमा की गिरफ्तारी के बाद मुकदमे में भादंवि की धारा 201, 419, 420 व 120 जोड़कर उन्हें अदालत में पेश कर दिया, जहां से दोनों को जेल भेज दिया गया। दूसरी तरफ लोनी बॉर्डर पुलिस ने मृतक मजूदर डोमन रविदास की करावल नगर थाने में दर्ज गुमशुदगी को अपने यहां ट्रांसफर करवा ली। रविदास के साथियों के साथ जाकर रविदास के बेटे ने थाना करावल नगर दिल्ली में जाकर घटना के तीन दिन बाद गुमशुदगी दर्ज कराई थी। इस वीडियो का उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। इतनी मेहनत से वीडियो बनाती है आपके लिए, प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो, छोटे थोड़ी हो जाओगे। इस वीडियो से आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। आपका दिन अच्छा हो।